नमस्ते भारत नमस्ते किशान मैं गणिश किशान प्रिसे किशान कारिशाला प्लाटफॉर्म पर आप पूरे भारत के किशानों के लिए किला खेती में कई सारी समझ्षय आ रही है जिसको थोड़ा-थोड़ा में समझ रहा हूं जो समझा है आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं कुछ यूपी से किशान में तर जुड़े हुए हैं जिन्होंने मेरे पास वीडियो बना कर भेजा आईए देखते हैं समझते हैं एक्च्वल किसान अपने खेत में पूरा प्रोटेक्शन करकर भी वातावरण की वज़े से कही न कही मार खा जाता है त ताकि अंदर में हवा भी नहीं एंट्री कर सके इंसान तो अलग बात है दूसरी बात कुछ किशान मित्र के क्वेस्चन थे जैसे यह फल जो आए हुए है इतनी बढ़िया तरीके से मैनेज करते हुए भी और आगे बढ़ते हुए भी इनका एक क्वेस्चन था कि भीया इस कि अभी भरने की कगार पर है लेकिन फिर भी बहुत चोटी-चोटी है एक दम चोटी-चोटी फल लिया है तो इसमें मैं बताने का प्रयास करूंगा कि भीया जैसे इतना बड़ा जो बंच है अपना यह इतना बड़ा बंच जो है इसमें शुरुआती चरण में जैसे यह घरमी में फल आया हुआ है तो यूपी में पहले ठंडी बहुत ज़्यादा होती है ठंडी के बाद में इसे फिर गर्मी अचनक से बढ़ना शुरू हो जाती है तो उस समय में जैसे मार्ज के लगभग एपरिल में अगर यह फल आता है जैसे जुलाई के मैं अब बात कर रह तो उस समय में छोटी-छोटी फलिया बाहर निकलती है आपने कई बार देखा होगा कि मेरे कुछ अगर आप सेशन वीडियो देखोगे तो उपर में दो पंज अच्छे हैं बीच में एकदम छोटे-छोटे हैं बाद में फिर से अगर थोड़ा सा न्यूट्रेशन अच्छा पउधे को उस दिशा में लेकर जा रहा है मतलब थंडी से अचानक गर्मी की ओर जाना और गर्मी कंटिनियूसली रहना उसके बाद में फिर से बारिष आ जाना तो हर वाता वरण में पउधा अपने आपको स्टेबल करने का प्रयास करता है तो वो स्टेबल करने का टाइम डॉरेशन ही उसको जाशे 15 दिन हो सकता है या 20 दिन हो सकता है उस 15 से 20 दिन में जितने भी ढिशाऊठर आते हैं वो ढिशाऊठर आपके केले के फल के उपर दिखना शुरू हो जाते हैं Czech अभी भी किसान ने ध्यान में रखना है दूसरी बात इसके बाद में आने वाला जो फल है वो काफी अच्छा और प्रीमियम आएगा यह मैंने पहले भी बोला रहा है पूस हिसाब आपके फिल्ड में फ्लावर आ रहा है आए आगे के फोटो अगयरा भी देखते हैं किसान मि का फोटो मेरे पास इन्होंने संडे के दिन भीजा हुआ है मतलब 4-5 दिन पहले कि यह भरने की कगार पे हैं तो यह बहुत पहले निकला हुआ है कम से कम केले का फॉल निकलता है पहली बार फ्लावर निकलता है तो उसको भरने के लिए कम लगबग लगबग इस वाता जाते हैं यह बारिश या गर्मी का पिरेड हो सकता है बारिश अगर कंटिनियूस है क्लावडी इंवर्मेंट है तो नब्य दिन भी लग जाएंगे अगर इसमें धूप आ रही है तो सत्तर से असी दिन में केले का फॉल अच्छे भरन पोशन करके कटके चला जाता है मार्क करना ता जैसे यहां फे पुईया अगर मैं देखको उल्लीयों की संक्या अगर मैं देखको तो ₹ से ₹ Não फजलियों की संक्या रखे वही है कि वर्लीयों की संक्या ईक दो तीन本 चार 5 तो इसमें पांच भी रखते तो अच्छा रहता पांच रखते तो यहां तक फली और उपर में फिर केले के लंबाई दूसरी बात एक दो स्प्रे उस समय हो जाना चाहिए था जैसे केला का पोधा जो फ्लावरिंग देता है उसी समय सातवे दिन जब पूरा बंच निकल के ब पहले तो पहला नीम और दूसरा जीए वगेरा जीब्रेलिक एसीड वगेरा का उपवय का बारक करते हो तो वह अपने केलों की सेल वाल को बढ़ाने का कारिय करता है तो आप मिरंतर अगर बात करते रहोगे तो आपको यह समश्याओ का समाधान किसान कारेशाला प्लाटफ बंच आ रहे हैं उसी प्लॉट में एक ही फ्लॉट है उसी प्लॉट में अभी जो बंच आ रहे हैं जैसे मैं इस बंच की बात करो तो यह शांदार और प्रीमियम बंच है यह एकदम बढ़िया बंच है इसकी लेंध भी अच्छी आ रही है जैसे एक दो तीन चार पांच छ पउधे के नीचे तने की मोटाई काफी अच्छी बनी हुई है तो इसमें करना क्या है जेशेट यहां पर कि एक पंजा दो बंजा तीसरा चुथा पांच वा चटवा साथवा आठवा यह नवा आप रख सकते हो अगर नवे में छोटा केला आगया है तो हुआ भी रखना है आठ वाई पंजा रखना है फ्रूट की संख्या आपको गिंती करनी है फ्रूट 170 से एक सो नभबे अगर है आठ पंजे में तो आप इसको रख सकते हो और यहां पर इसको कट करके यहां नीचे में दो केले रखके इसके उपर ले सकते हूं ठीक है आपने पूछा हुआ है कि सर मैं इसके उपर क्या करूं तो कुछ आप दवाईयों के नाम आपने मेरे पास यह सारी चीज़े हैं तो यह फॉलिवर स्प्रे आप मिक्स में नूट्रिशन का ले सकते हो इससे काफी अच्छा रिजर्ट आपको इसमें मिलेगा दूसरा बारिश का दिन चल रहे हैं तो बारिश के दिनों में आपको करना क्या है जैसे यह फ्लावर में आपको दिखाता अहले सकती है लेकिन अगर पूरा नीट कर रहे हो और के लिए पहले से ही प्रीप्रिटक्शन कर रहे हो तो आपको बिटल नहीं दिखेगा नीचे में पॉधे के तने के पास भी आपको यह अधुल जैसे यह वाला जो है ऑनाही रखना है क्लीन रखना है ताकि महां पर हम को श्ट्रीट करके वहां पे बिटल के जो अंडी होती है जो जर्मिनेशन पिरेड अभी चालू हो गया है उसको हम लोग करके या मार के उसको हम लोग वहां से भगा सकते हैं तो बिटल के लिए भी आपको आपके पास एक अच्छा सा वीडियो बना कर में भेजूंगा तो स् ट्रिपल नाइन ये मेरा खुद का पॉसनल नंबर है ये किसान कारेशाला का नंबर है दूसरा संपरक के लिए राहूल जवान जी भी है जो यूपी पूरा देखते हैं लगभग लगभग उनका एक्सपरेंस के इसापशे ये बंच इतने बढ़िया निकले हुए है तो र किसान के मेहनत का फल है किसान की मेहनत का फल ये लिखने में मुझे बहुत गरब मैसुस हो रहा है किसान की मेहनत का फल हाँ ये मेरे किसान के मेहनत का फल है ठीक है तो आपके पास schedule मैंने भीजा हुआ है भीया और जो किसान इस वीडियो को देख रहे हैं समझ रहे हैं उनके पास description में mobile number दिया हुआ है आपके खेत में अगर कुछ समझाय है कौन से भी crop से related तो आप किसान कारेशाला platform पर मेरे नंबर पर राहुल भाई के नंबर पर या हॉपिस पर आप वीडियो बना कर बेच सकते हो ता कि आपकी फसल में जो समझाय आ रही है उस समझा का समाधान तक पहुंचा सके हम लोगों ने जो सीख्या है वो सीखाने का प्रयास आप लोगों को आप लोगों की बीच में हम लोग कर रहे हैं कई जगा पे शवरा कि आपके वहा झाल झाल